नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें अभी तक आपने देखा होगा हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देख लिया है, मध्यकालीन भारत का इतिहास भी देख चुके थे और आधुनिक काल के इतिहास में हम लोग लास्ट चैप्टर देखे थे जो भारत में सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन हुए ना, उन पर विस्तार से बात किए हुए थे। और आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं भारत में राष्ट्रवाद का उदय किस तरह से हुआ है और कांग्रेस की स्थापना, और कांग्रेस से पहले भी कुछ संगठन रहे हैं उन पर भी हम लोग बात करेंगे। और इनके लिए आपकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes. और आपको बता दूं, देखिए इसमें UPSC भी आ जाता है, आपका uppcs भी आ जाता है, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इस तरह के जो स्टेट PCS होते हैं ना वो भी कवर हो जाते हैं। और अगर आप लोग इस क्लासों को कवर करते हैं तो आप देखिए प्रीलिम्स में आपको फ़ायदा पहुंचाएंगी ये क्लासें, और साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा के लिए आपका बेस मजबूत होगा। और वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और फिर आप लोग इन क्लासों को कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि कोई क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है। चाहे आप लोग स्टेट लेवल के वनडे एग्जाम की बात कर लीजिए जिसमें आप देखते हैं कि आपका टीचर्स भर्ती होती रहती है, और आपने देखा होगा कि आपका पुलिस में कांस्टेबल, दरोगा, पटवारी, जेल प्रहरी, इस तरह के तमाम एग्जाम होते रहते हैं। या सेंट्रल लेवल पर आप देखते हैं आपका SSC bank, railway के होते रहते हैं, तो उन सब के लिए महत्वपूर्ण ही रहेगी। ठीक है, तो ये ज़रूर आप लोग याद रखिएगा। और इस प्लेलिस्ट सूची में आपका पूरा स्टेट PCS मतलब और सिविल सर्विस का जो प्रीलिम्स का सिलेबस है ना वो सभी कवर मिलेगा आपको, तो वहाँ जाकर आप लोग ज़रूर देखिएगा। आज की इस क्लास का अगर हम लोग ओवरव्यू लेना चाहें तो आपको बताऊं कि आज हम लोग देखिए भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण क्या रहे हैं, कारक क्या रहे हैं, उन पर बात करेंगे। फिर हम लोग कांग्रेस पूर्व जो राजनीतिक संगठन रहे हैं कांग्रेस से पहले उन्हें भी देखेंगे, और बंगाल के जो भी राजनीतिक संगठन रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बंगाल की भी हिस्सेदारी कुछ ज़्यादा ही रही है। और आप देखिए कि ऐसा आप आंदोलन का केंद्र बिंदु कई लोग कह देते हैं बंगाल को। जो बंबई के राजनीतिक संगठन थे उन पर भी बात करेंगे, मद्रास के राजनीतिक संगठन देखेंगे, फिर हम लोग कांग्रेस की स्थापना पर बात करेंगे। एक आपने देखा होगा कि सेफ्टी वाल्व की अवधारणा की बात होती है तो वो क्या है उस पर भी बात करेंगे। कांग्रेस का स्वरूप क्या रहा है, कांग्रेस का उद्देश्य क्या रहा है, और इसके जो अधिवेशन हुए उनसे भी आप देखते हैं कि क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो उन पर भी बात करेंगे। एक बात और आपको बता देता हूं, देखिए इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं। और अगर आप लोगों को पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे, उनका मूल्यांकन किया होगा, तो आप लोग भली भांति जानते भी होंगे। ठीक है, अंग्रेजों के भारत आगमन के साथ ही भारत के राष्ट्र बनने की प्रक्रिया शुरू हो जा हो गई थी और क्योंकि भारत को एक राजनीतिक इकाई के स्वरूप में विकसित करना ब्रिटिश साम्राज्य की अनिवार्य आवश्यकता थी। और आपको बता दूं, देखिए अंग्रेजों ने जो भी सुधार किए, जो भी किया, उन्होंने अपने हित के लिए किया, अपने लाभों के लिए किया, लाभ उठाने के लिए। लेकिन आप देखिए कि कुछ उसमें भारत को भी मिला। और आप देखेंगे कि आपका इसके बावजूद औपनिवेशिक निवेशवादी ब्रिटिश प्रशासक अक्सर कहा करते थे कि भारत एक नहीं हो सकता है, क्योंकि यह एक राष्ट्र नहीं है बल्कि एक महज एक भौगोलिक शब्दावली है। और आपको बता दूं कि जो उपनिवेश ब्रिटिश प्रशासक थे ना, अंग्रेज थे ना, वो हमें चुनौती भी देते थे कि हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हम लोग भारत को एक नहीं कर सकते हैं, भारत का संविधान नहीं बना सकते हैं। और यह सही है कि भारत एक राष्ट्र के निर्माण की प्रक्रिया में बहुत पहले से ही अग्रसर था, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि इसके लिए आधार ब्रिटिश शासन ने ही तैयार किया था। और वास्तव में ब्रिटिश साम्राज्यवाद की नीतियों की चुनौतियों के प्रत्युत्तर में ही भारतीयों ने एक राष्ट्र के रूप में सोचना प्रारंभ किया। और ब्रिटिश शासन ने भारत में आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में जो परिवर्तन उपस्थित किए और उससे भारतीयों पर समान रूप से प्रभाव डाला। और आप देखें भारतीय भूभाग के प्रत्येक हिस्से में किसी न किसी रूप में ब्रिटिश शासन के प्रति असंतोष व्याप्त था। और आप देखिए कि चाहे वो नाई हो, आप धोबी हो, आप देखिए किसान हो, मजदूर हो, आप देखिए किसी भी जाति का हो, मुस्लिम हो या आप देखिए हिंदू हो, जैन हो, बुद्ध हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी समुदाय का हो, सभी का शोषण हो रहा था। शोषण का तरीका अलग अलग हो सकता है, लेकिन शोषण जरूर हो रहा था। और सभी में आप देखिए कि अंग्रेजों के प्रति गुस्सा था और इस गुस्से या असंतोष ने व्यापक रूप धारण कर लिया तो भारतीयों में एक राष्ट्र के रूप में सोचने की भावना का विकास हुआ। और आप देखते हैं कि शुरुआत में छोटे-छोटे आंदोलन होते हैं, छोटी-छोटी जातियों के समूह के आंदोलन होते हैं, लेकिन आगे चल के इन सबकी समझ में एक बात आ चुकी कि जब तक हम एक इकट्ठे नहीं होते हैं, एक साथ मिलकर नहीं लड़ते हैं, तब तक हम इन्हें नहीं भगा सकते हैं, इनसे आज़ादी नहीं पा सकते हैं। दूसरी ओर सामाजिक सुधार और बौद्धिक जागरण ने भारतीयों में राष्ट्रीय चेतना का संचार किया और जिससे भारतीय अपने को एक राष्ट्र के रूप में मानने लगे। और आप देखेंगे ब्रिटिश शासन के दो स्वरूपों, प्रगतिवादी राजनीतिक एकता की स्थापना, अंग्रेजी शिक्षा एवं संचार साधनों का विकास और प्रतिक्रियावादी अंग्रेजी साम्राज्यवाद, नस्लीय भेदभाव, आर्थिक शोषण ने भारत में राष्ट्रवाद के उदय और विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। और भारत के राष्ट्रवाद के उदय में कौन-कौन से कारक शामिल रहे हैं? एक आप देखेंगे पश्चात पाश्चात्य विचारों का प्रभाव। भारत में राष्ट्रवाद का उदय पश्चात शिक्षा के परिणाम स्वरूप हुआ। अंग्रेजों ने इस देश में पश्चात शैली की शिक्षा प्रणाली प्रचलित की थी और अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया। शिक्षा की इस प्रणाली के कारण शिक्षित भारतीयों ने अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम, फ्रांसीसी क्रांति और राष्ट्रवाद के आधार पर निर्मित यूरोप के अनेक राज्यों के विषय में जाना और उनसे प्रभावित हुए।
आप समझिएगा, जैसे मान लीजिए कि आप देखिए हमारी देसी भाषाएं हुआ करती थी, हमारी स्थानीय भाषाएं होती थी, लेकिन जब अंग्रेज भारत आए तो उन्होंने यहाँ अंग्रेजी का प्रसार प्रसार किया। और आप देखिए जब हमारे यहाँ के कुछ लोग अंग्रेजी जानने लगे तो उन्होंने आप देखिए अमेरिका के बारे में पढ़ा, उन्होंने आप देखिए फ्रांस की फ्रांसीसी क्रांति के बारे में पढ़ा, समझ रहे हैं आप लोग। तो इससे उनके मन में भी कुछ बातें आई और उन्होंने आप देखिए निचले तबके को आप देखिए जो बाकी उस भाषा को नहीं समझते थे, वहाँ की क्रांति या वहाँ के राष्ट्रवाद को नहीं समझते थे, उनके बारे में बताना शुरू किया। और उसमें राष्ट्रवाद तथा स्वाधीनता के प्रति प्रेम जागा और सन अठारह सौ सत्तावन के बाद शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी तेजी से प्रगति हुई और इसकी इसका प्रमुख केंद्र बंगाल था। क्या था? बंगाल था। और आप देखेंगे कि बंगाल था और इसमें अंग्रेजी साहित्य और इतिहास का अध्ययन करने के बाद वे राष्ट्रवाद तथा जनतंत्र में विश्वास करने लगे और उनमें उदारवाद के प्रचारक अंग्रेजी के प्रति ये आशाएं बंधी कि वे सने सने भारत के को जनतंत्र के मार्ग पर ले जाएंगे। और अंग्रेजों के अधीन अगर राजनीतिक और प्रशासनिक एकता की बात करें हम लोग, तो आप देखेंगे कि अंग्रेजों ने संपूर्ण भारत को जीतकर एक प्रशासकीय सूत्र में बांध दिया और रेल, तार, डाक आदि से संचार साधनों का विकास हुआ। और आप देखिए उन्होंने अपने फायदे के लिए रेल, तार, डाक का विकास किया, संचार किया, लेकिन इनका फायदा हमें भी मिला। आप सोचिए एक जगह से दूसरी जगह लोग जाने लगे, घुलने मिलने लगे और उन्हें समझ में आने लगी कि समझ की समस्याएं एक ही है, अंग्रेज ही समस्या है। साधनों के विकसित हो जाने के कारण यात्राएं कम समय में की जाने लगी और यात्रा करना सुगम हो गया। इन यात्रियों से विभिन्न प्रदेशों के शिक्षित निवासियों को अपने विचार व्यक्त करने और दूसरों के विचारों को समझने के लिए एक सामान्य माध्यम प्राप्त हो गया। और मध्य वर्ग का उदय, आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने वाले किसान, दस्तकार, सैनिक, जमींदार, सामंत और राजा और नवाब स्वाधीनता प्रेमी तो थे, किंतु उनके हित और दृष्टिकोण स्थानीय थे। अंग्रेजी प्रशासन स्थापित हो जाने के बाद एक नए वर्ग का उदय हुआ जो मध्य वर्ग कहलाया और इसमें अधिकांश पाश्चात्य शिक्षा प्राप्त युवक थे और यह मध्यम वर्ग आधुनिक भारत की नवीन आत्मा बन गया और इसी ने समस्त भारत में राष्ट्रवादी विचारों का संचार किया। और इस वर्ग ने ही अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को इसके विचार विकास के सभी चरणों में नेतृत्व प्रदान किया और इसमें सरकारी नौकर, डॉक्टर, इंजीनियरिंग, अध्यापक, इनमें पत्रकार, वकील, नए व्यापारी, ठेकेदार आदि शामिल थे। और 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कुछ उद्योगपतियों की भी इसमें गणना की जाने लगी, जैसे दादा भाई नौरोजी, डी डी आप देखेंगे डी ई वाचा, सर कावसजी जहांगीर जैसे उद्योगपतियों ने देश और विदेशों में राष्ट्रीय आंदोलन का प्रसार किया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में योगदान दिया।
और प्राचीन भारतीय साहित्य में रुचि, आप देखेंगे सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कुछ समय पूर्व तथा बाद में बंगाल के शिक्षित वर्ग ने अपने सभ्य और परंपराओं को हीन मानकर पश्चात शैली को अपना लिया और यह प्रवृत्ति सने सने समाप्त हो गई, क्योंकि इसी बीच भारत के पुरातन साहित्य इतिहास के अनेक ग्रंथों का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद कर लिया गया और जिससे फलस्वरूप शिक्षित भारतीयों को यह ज्ञात हो गया। क्या ज्ञात हो गया? यह ज्ञात हो गया कि उनकी संस्कृति निम्न कोटि की ना होकर अत्यधिक श्रेष्ठ कोटि की है। और भारत के पुरातन साहित्य के पुनरुत्थान का श्रेय अनेक यूरोपीय विद्वानों को है, जिसमें सर विलियम जोन्स का नाम उल्लेखनीय है। वह कंपनी का एक अधिकारी था, उसने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी और जिसका उद्देश्य भारत के पुरातन साहित्य को खोजना, उनका विश्लेषण करना था। और विलियम जोन्स संस्कृत का भी विद्वान था। उसने कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम का अंग्रेजी में अनुवाद करके भारतीयों तथा अन्य देशों के लोगों के ध्यान को भारतीय साहित्य की ओर आकर्षित किया। William Jones, Max Muller, Monier William ने इन ने इस अनुवाद के कार्यों में अधिक रुचि ली। और इस तरह से आप देखेंगे उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इस साहित्यिक खोजों के परिणाम स्वरूप पुनर्जागरण आंदोलन प्रारंभ हो जाता है और जिन्होंने भारतीयों में राष्ट्रीयता की भावना विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, राष्ट्र प्रेम की एक तरह से भावना पैदा की। राजनीत राजनीतिक असंतोष, आप देखेंगे कि क्या देखेंगे आप लोग, आप देखेंगे कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भारतीय निराशा की लहर में डूब चुके थे और यद्यपि सम्राज्ञी विक्टोरिया के अठारह सौ अंठावन की घोषणा में भारतीय प्रजा के साथ प्रजा के साथ ब्रिटिश प्रजा की भांति व्यवहार करने का वादा किया गया था, लेकिन वास्तविकता में आम भारतीयों के मन में आक्रोश भर दिया था। जिस तरह से आज के नेताओं को आप सुनते हैं ना, वो अच्छे के लिए वादे करते रहते हैं, लेकिन बाद में आप देखते हैं कि वो काम नहीं करते हैं, जनता गुस्सा हो जाती है, अगले आने वाले चुनाव में उन्हें हटा देती है। तो वैसा ही इनने किया। और अंग्रेजों अंग्रेजों अंग्रेज अपनी नस्लीय श्रेष्ठता में विश्वास करने लगे और जिससे के कारण वे भारतीयों से अत्यधिक बुरा व्यवहार करने लगे। यानी कि आप देखिए नस्लीय भेदभाव शुरू कर दिया उन्होंने। अनेक आश्वासन के बावजूद भी भारतीयों को प्रशासन में उच्च पद प्राप्त नहीं हो पाते थे। यानी कि आप देखिए कि हम लोगों को निम्न पद दिए जाते थे और उच्च पदों पर अंग्रेजों को बैठाया जाता था या उनके जो वफादार हुआ करते थे उन्हीं को बैठाया जाता था। शासकीय पदों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा इंग्लैंड में अंग्रेजी भाषा में होती थी और जिनमें भारतीयों का सफल होना अत्यधिक कठिन होता था। आज भी आप देखिए अंग्रेजी पर सवाल खड़े होते रहते हैं, तो उस समय आप समझ सकते हैं कितने लोग अंग्रेजी जानते थे। और सन अठारह सौ अठारह सौ सतहत्तर में सतहत्तर में भारत मंत्री ने सिविल सर्विस परीक्षा के लिए अधिकतम आयु 21 से घटाकर 19 कर दी। तो आप देखिए कि वो लोग तो पढ़े लिखे थे तो वो तो आसानी से पास करते, लेकिन हमारे यहाँ के लोग आप देखिए कि को नुकसान यहाँ भी हुआ। ब्रिटिश शासन को भारतीयों पर विश्वास न था, इसलिए तोप खाने वाली सेना में भारतीयों की भर्ती बंद कर दी, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो हुआ उसके बाद आप देखिए उनके द्वारा कदम उठाया गया, तो यहाँ भी भेदभाव अलग साफ दिख रहा है। लॉर्ड लिटन ने अनेक ऐसे कार्य किए जिनके कारण भारतीय राष्ट्रवाद को बढ़ावा मिला, जिसमें आप देखेंगे अठारह सौ उन्यासी में इंग्लैंड की सरकार के आदेश पर लॉर्ड लिट्टन ने इंग्लैंड से आने वाले सूती वस्त्र पर लगे कर को समाप्त कर दिया और सन अठारह सौ बयासी में उसने उन सब आयात करों को समाप्त कर दिया जिससे भारतीय उद्योगों को संरक्षण मिलता था। और इस समय तक अनेक भारतीयों द्वारा सूती वस्त्र तथा जूट के उद्योग स्थापित किए जा चुके थे और इस नीति से भारतीय उद्योगपतियों में गहरा असंतोष यानी कि गुस्सा फैला। आप देखिए कि एक तरह से आप सोचिए कि वो लोग, आप देखिए नई नई टेक्नोलॉजी, तकनीक से आप देखिए कि कपड़े बना रहे थे। कपड़े का उदाहरण ले लीजिए आप लोग, और हमारे यहाँ देखिए पुरानी परंपरा से जिस तरह से कारीगर थे वही वस्त्र बनाते रहते थे। तो आप सोचिए कि उनका कम खर्च आता था वस्त्र बनाने में, हमारे यहाँ के जो कारीगर बनाते थे उसका अधिक खर्च आता था। और दूसरी बात आप देखिए कि वो हमारे यहाँ सस्ते में बेचते थे, तो आप देखिए कि कौन खरीदेगा, बोल आप देखिए नॉर्मल सी बात है, जो सस्ता मिलेगा उसी को खरीदेगा। तो वो भी हुआ और हमारे यहाँ के जो कारीगर थे, जो उद्योग धंधे थे, वो चौपट हो गए। और एक तरह से आप लोग उदाहरण के लिए ले एक कपड़े को ले लीजिए, कोई स्वेटर ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। मान लीजिए आप देखिए दस रुपया बनाने में खर्च हो रहा है उनका, और हमारा आप देखिए कि बारह रुपये खर्च हो रहा है बनाने में, और वो हमारे यहाँ की ग्यारह रुपये में बेच रहे हैं। और अगर हम लोग बारह में भी बेचें तब हमें कोई फ़ायदा भी नहीं होगा, नुकसान ही होगा एक रुपये का। तो यही हुआ। और आप देखिए इसलिए हमारे यहाँ के जो उद्योग धंधे हुए वो चौपट पूरी तरह से हो गए। और सन अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिट्टन ने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम पारित किया, जिसके द्वारा भारतीय भाषाओं के पत्र पत्रिकाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो अठारह सौ अठहत्तर के वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को भी याद रखिए लॉर्ड लिट्टन ने। और इससे शिक्षित भारतीयों में तीव्र प्रतिक्रिया हुई और अठारह सौ अठहत्तर में लिट्टन के काल में शस्त्र अधिनियम बनाया गया, जिसके अनुसार भारतीय बिना लाइसेंस के हथियार नहीं रख सकते थे, और जबकि भारत में रहने वाले जो यूरोपीय थे वो बिना लाइसेंस के हथियार रखने की अनुमति थी उन्हें। तो यहाँ भी भेदभाव आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये सभी भेदभाव आप देखिए कि राष्ट्रवाद के उदय के रूप में देखे जा रहे हैं। और फिर आप देखेंगे कि इल्बर्ट बिल विवाद, अंग्रेजों के जातीय अहंकार ने उनके उनके और शिक्षित भारतीयों के बीच मतभेद उत्पन्न कर दिए। यूरोपीय लोग भारतीयों पर अत्याचार करते थे और किंतु मुकदमों की सुनवाई यूरोपीय न्यायाधीशों के न्यायालयों में होती थी और जिसका कारण वे छूट जाते थे। अब आप देखिए कि हमारे ही लोग एक तरह से आप सोचिए कोई अंग्रेज हैं, वो हमारे यहाँ के लोगों पर अत्याचार कर रहे हैं, और वो आप देखिए हमारे यहाँ के जो न्यायाधीश हैं, हमारे यहाँ जो कोर्ट हैं, उनमें उनकी सुनवाई ही नहीं हो सकती है। उनकी सुनवाई आप देखिए कि यूरोप में ही होगी, और यूरोप में आप देखिए उनके ही लोग हैं तो वो कहाँ सजा देंगे, उन्हें कहाँ आप देखिए रोकेंगे। तो ये भी देखने को मिला। अठारह सौ में प्रस्तावित एल्बर्ट बिल में भारतीय न्यायाधीशों को भी यूरोपीय अपराधियों के मुकदमे सुनने के अधिकार देने का प्रस्ताव था और भारत में रहने वाले सभी यूरोपीय लोगों ने इसका विरोध किया, क्योंकि आप देखिए उन्हें नुकसान होता है इससे। और उनके प्रदर्शनों के कारण उस बिल में संशोधन करके यूरोपीय आरोपी आरोपितों की इच्छा होने पर उनके लिए ज्यूरी की व्यवस्था कर दी गई और इसके लिए उन्होंने यूरोपीय डिफेंस एसोसिएशन नामक एक संगठन भी बनाया। और इस प्रकार भारतीयों में ने देखा कि संगठन में बड़ी शक्ति है और इसके बल पर प्रशासन को झुकाया जा सकता है। इसके साथ ही उन्हें अंग्रेजों की ईमानदारी के विषय में संदेह होने लगा और आप देखिए संगठन बनाने की जरूरत महसूस हुई। एक और आप लोगों ने एक देखा होगा, आप लोगों ने एक कहानी बचपन में पढ़ी हो गई कुछ ज़्यादा ही, कि एक बाप के चार बेटे थे। आपने देखा हो वो उनमें चारों में बनती नहीं थी। बाप उस उन्हें बुलाता है, आप देखें लकड़ी अलग अलग लकड़ी देता है तोड़ने के लिए, तोड़ देते हैं, फिर गट्ठर बना के देता है सभी लकड़ियों का, वो नहीं तोड़ पाते हैं। वो कहते हैं एकता, संगठन एक तरह से जरूरी है। तो यही बात हो रही है। कांग्रेस के पूर्व जो राजनीतिक संगठन हुए थे उन पर देख लीजिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद बाद कुछ शिक्षित भारतीयों ने संगठन की शक्ति का महत्व समझते हुए भारत के विभिन्न क्षेत्रों में राजनीतिक संगठनों की स्थापना करनी शुरू कर दी और उनमें से कई संगठन ऐसे थे जो अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना से पूर्व स्थापित किए जा चुके थे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और बंगाल, बंबई, मद्रास के अलावा कुछ संगठन विदेशों में भी स्थापित किए गए थे। फिर भी सभी संगठनों की प्रकृति एक जैसी नहीं थी। जो राजनीतिक संगठन उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में स्थापित किए गए थे वे मुख्यतः समाज के समृद्ध और प्रभावशाली वर्ग द्वारा स्थापित किए गए थे और इसी वर्ग के हितों को ध्यान में रखकर किए गए थे। आज भी आप देखते हैं कि मजदूर संगठन होता है, उनका अपना हित होता है, अपना उद्देश्य होता है। आरक्षण को लेकर लोग आप देखते हैं कि एक संगठन बना लेते हैं, आप देखें कोई राजनीतिक पार्टी बन जाती है, तो इसी तरह से। किंतु उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में स्थापित राजनीतिक राजनीतिक संगठनों का नेतृत्व मध्य वर्ग ने किया और इनमें वकील, डॉक्टर, अध्यापक, पत्रकार शामिल थे। और इनकी चिंता इनकी चिंता के केंद्र में मध्य और निम्न वर्गीय, मध्यम वर्गीय हित थे। और इन सभी संगठनों की सीमा यह थी कि स्थानीय और क्षेत्रीय स्तर पर स्थापित किए गए थे और इनके इनका प्रभाव क्षेत्र भी इसी के अनुरूप था। और राष्ट्रीय स्तर की संस्था के रूप में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसी कमी को पूरा कर दिया है। तो सबसे पहले हम लोग बंगाल के राजनीतिक संगठन देख लेते हैं। और आप देखिए कोई भी उदाहरण लीजिए, कुछ भी करिए, बस आपको समझ में आना चाहिए, किसी भी तरह से आप लोग उसे समझिए। बंगाल में राजनीतिक चेतना का जागरण देश के अन्य भागों की अपेक्षा पहले हुआ और क्योंकि बंगाल पर राजनीतिक नियंत्रण भी पहले स्थापित हुआ था। और 1836 में बंगाल के अपने पहले राजनीतिक संगठन बंग भाषा विकासक सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय के समर्थकों द्वारा की गई थी। तो ये जरूर आप लोगों को यहाँ याद रखना चाहिए। पूछ लेगा बंग भाषा विकासक सभा की स्थापना कब हुई थी? 1836 की बात है और बंगाल में हुई थी, ये आप लोग याद रखिएगा।
अठारह सौ अठारह सौ अड़तीस में यहाँ जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर्स एसोसिएशन की स्थापना की गई, जो जमींदारी हितों का प्रतिनिधित्व करती थी और भारत में संगठित राजनीतिक प्रयासों की शुरुआत का श्रेय इसी संस्था को जाता है, किसी लैंड होल्डर्स एसोसिएशन को। ये आप देखिए कब की बात है, 1838 की बात है, 1838। बंगाली बंगाली लोगों को राजनीतिक शिक्षा देने और उनमें राष्ट्रवादी भावना के प्रसार के लिए 1843 में बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की जाती है। अठारह सौ इक्यावन में आप देखेंगे जमींदारी एसोसिएशन और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी को एक साथ मिला दिया गया और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन नामक एक नया संगठन बनाया गया था, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप। और बंगाल के सर्वाधिक महत्वपूर्ण राजनीतिक संगठनों की स्थापना 1875 से 1876 में की गई। और इसमें आप देखेंगे कि 1875 में शिशिर कुमार बनर्जी एवं आनंद मोहन बोस ने मिलकर इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता की स्थापना की। यह बंगाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्था थी और इसकी शाखाएं बंगाल के कई भागों के अलावा बंगाल के बाहर भी स्थापित की गई थी, तो ये भी याद रखिए। अब बंबई के कुछ राजनीतिक संगठन हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। बंबई में स्थापित राजनीतिक संगठनों में बंबई एसोसिएशन, पूना सार्वजनिक सभा और बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन उल्लेखनीय है। और बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में इसकी स्थापना हुई और ब्रिटिश स्थापना ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के अनुसरण पर की गई थी और यह भी जमींदारों जमींदारी हितों का प्रतिनिधित्व करती थी। पूना सार्वजनिक सभा पूना सार्वजनिक सभा अपेक्षाकृत अधिक प्रभावशाली क्या अधिक प्रभावशाली संगठन था, जिसमें जिसे महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सौ सतासी में स्थापित किया था। अठारह सौ पचासी में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन नामक एक अन्य संगठन की स्थापना हुई। इसकी स्थापना फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, के टी तेलंग जैसे प्रसिद्ध राजनेताओं में ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इसमें, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। रखोगे या नहीं रख पाओगे? फिर मद्रास की राजनीतिक संगठनों की बात करते हैं। कलकत्ता की ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की एक शाखा के रूप में मद्रास नेटिव एसोसिएशन की स्थापना मद्रास में की गई और यह भी एक संगठन अप्रभावी रहा। अठारह सौ चौरासी में मद्रास की युवा युवा नेताओं ने मद्रास महाजन सभा की स्थापना की। M B Raghavachari, G Subramaniam Iyer, P Anand Chalu ने इसका संगठन किया गठन किया। और कलकत्ता में इंडियन एसोसिएशन और बम्बई की बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की तरह यहाँ भी मद्रास क्षेत्र की एक अहम संस्था थी, तो इसे भी आप लोग देखेंगे। और इसके अतिरिक्त दादा भाई नौरोजी द्वारा लंदन में स्थापित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन ये अठारह सौ छियासठ में एक अन्य महत्वपूर्ण राजनीतिक संस्था की स्थापना हुई। इंग्लैंड में भारतीय लोगों के पक्ष में जनमत तैयार करना और भारतीय समस्याओं से ब्रिटिश सरकार को अवगत कराना इसका मुख्य उद्देश्य था और इसकी शाखा भारत के कई शहरों में स्थापित की गई। तो इस तरह के जो संगठन है उनके उद्देश्य आप लोग याद रखिएगा। और दूसरी बात, आप लोगों को ये भी याद रखना होगा कि इसकी स्थापना कब हुई और कब इसका क्या हुआ, कब स्थापना हुई है, किसने इसकी स्थापना की, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। आप कांग्रेस से पूर्व की राजनीतिक संस्थाओं को यहाँ देख लीजिए एक कॉलम के रूप में, और डायरेक्ट इनसे प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कई बार पूछे हैं, और इसीलिए तो कहता हूँ कि कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोग देखा करिएगा, उनका मूल्यांकन किया करिएगा। कांग्रेस से पूर्व की राजनीतिक संस्थाएं, बंग भाषा प्रकाशक सभा, ये 1836 की बात है बंगाल में, और आप देखेंगे राम मोहन राय के समर्थकों द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। साधारण ज्ञान सभा, ये 1838 की बात है, बंगाल में इसकी स्थापना की गई थी। बंगाल जमींदार सभा, ये 1838 की बात है, बंगाल में की गई थी द्वारका नाथ टैगोर के द्वारा। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ये अठारह सौ उनतालीस की बात है, लंदन में की गई थी विलियम एडम्स के द्वारा। बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 की बात है, जॉर्ज के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, थॉमसन के नहीं, जॉर्ज में की गई थी थॉमसन के द्वारा। ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन आप देखेंगे कि अठारह सौ इक्यावन की बात है, मद्रास में गुजलू लक्ष्मी नसो नरसू चिट्टी के द्वारा की गई थी। बम्बई एसोसिएशन आप देखेंगे अठारह सौ बावन की बात है, बम्बई में दादा भाई नौरोजी ने इसकी स्थापना की। लंदन इंडिया कमेटी, ये लंदन में प्रथम किसी भारतीय द्वारा स्थापित है, लंदन में पुरुषोत्तम उदालियार के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। लंदन इंडियन इंडिया सोसाइटी, ये अठारह सौ पैंसठ की बात है, ये आप देखेंगे लंदन में की गई थी दादा भाई नौरोजी फिरोज शाह मेहता के द्वारा। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, ये आप देखेंगे अठारह सौ सड़सठ की, अठारह सौ छियासठ की बात है, लंदन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा। नेशनल इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ सड़सठ में लंदन में मैरी कारपेंटर के द्वारा। पूना सार्वजनिक सभा 1870 में पूना में एम जी रनाडे और जी बी जोशी चिपलूनकर के द्वारा। इंडियन सोसाइटी ये अठारह सौ बहत्तर में लंदन में आनंद मोहन बोस के द्वारा। इंडिया लीग 1875 में कलकत्ता में शिशिर कुमार घोष। इंडियन एसोसिएशन 1876 में कलकत्ता में अल्बर्ट हॉल, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। अब आप सोचिए कि हमारे लोग अगर अंग्रेज वहाँ ना जाते, आप सोचिए बाहरी देशों में लंदन, आप सोचिए तो आप सोचिए कि कैसे हम लोग वहाँ भी संगठन बना पाते, वहाँ भी अपने देश की जो समस्याएं हैं उन्हें रख पाते। तो हमारे यहाँ के जो पढ़े, अगर उन्होंने अंग्रेजी में पढ़ना स्वीकार किया तो उसके भी फायदे हमें मिले। इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस अठारह सौ तिरासी में, और आप देखेंगे कलकत्ता में आनंद मोहन बोस के द्वारा। मद्रास महाजन सभा, ये आप देखेंगे कि अठारह सौ चौरासी की बात है, मद्रास में पी रंग रंगैया नायडू और बी राघवाचारी पी आनंद चार्लू के द्वारा इसकी स्थापना की गई।
और आप देखेंगे बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ चौरासी में बम्बई में फिरोज मेह फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग और बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा। इंडियन नेशनल यूनियन अठारह सौ चौरासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा। सिविल सर्विसेज आंदोलन अठारह सौ चौहत्तर में सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। सिल ने कहा था कि भारत मात्र एक भौगोलिक अभिव्यक्ति है, इसमें राष्ट्रीय एकता की भावना नहीं है। इस तरह के जिनके द्वारा कथन कहे गए हैं उन कथन को जरूर आप लोग याद रखिएगा। कई बार आपका क्वेश्चन इससे भी पूछ लेता है, आपको दे देगा भारत मात्र एक भौगोलिक अभिव्यक्ति है, इसमें राष्ट्रीय एकता की भावना नहीं है। एक कथन किसने कहा था? तो सिले ने। ठीक है। कांग्रेस पूर्व संगठन की अगर हम लोग महत्व की बात करें, मूल्यांकन करें इन संगठनों का, तो कांग्रेस पूर्व स्थापित राजनीतिक संगठन का महत्व इस बात में है कि उन्होंने कि उन्होंने पराधीन भारत में राजनीतिक प्रतिरोध की शुरुआत की है और उनके विरोध का एकमात्र लोकप्रिय तरीका सशक्त विद्रोह था, विरोध था। और इस प्रकार के विरोध की अपनी सीमाएं थी, जनता का छोटा सा हिस्सा ही इसमें भाग लेता था। ऐसे विरोध को राष्ट्रद्रोह की संज्ञा देकर आसानी से दबाना संभव होता था। इसके लिए अधिक संसाधन, बंदूक, गोला बारूद आदि की आवश्यकता थी। और इसके विपरीत ब्रिटिश शासन के प्रतिरोध का एक दूसरा राजनीतिक तरीका अधिक सुविधाजनक और स्वीकार था। और प्रतिरोध इस तरीके से में सशक्त विद्रोह का स्थान राजनीतिक सभाओं, ज्ञापनों और समाचार पत्रों के द्वारा विरोध आदि से ने ले लिया और धीरे धीरे ये तरीके लोकप्रिय हो गए। और सीधी सी बात है कि कोई भी काम हो रहा है, शुरुआत तो हुई। आप देखिए, अगर शुरुआत ही नहीं होती तो आगे चलकर हमें कहाँ ये बड़े बड़े संगठन मिलते, तो शुरुआत बड़ी बात होती है। ठीक है। और क्षेत्रीय स्तर पर अगर राष्ट्रवादी भावनाओं का निर्माण, तो कांग्रेस पूर्व स्थापित सभी राजनीतिक संस्थाओं का प्रभाव क्षेत्र स्थानीय और क्षेत्रीय स्तर तक था। इसे प्रायः इन संस्थाओं की सीमाओं के रूप में देखा जाता है, किंतु यहाँ यह भी ध्यान देना होगा आपको कि एक बार जब देश के विभिन्न हिस्सों में इन संस्थाओं के द्वारा राजनीतिक जागृति पैदा कर दी गई, तो आगे चलकर राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक जनजागरण में इस प्रक्रिया ने काफ़ी मदद की, काफ़ी सहायता की। और इस संदर्भ में बंगाल को अग्रणी माना जा सकता है, क्योंकि बंगाल में पहली बार इस प्रकार की संस्थाओं का आविर्भाव यानी कि स्थापना हुई। बंगाल में 1836 में स्थापित बंग भाषा प्रकाशक सभा सरकार की नीतियों से संबंधित मामलों की समीक्षा करती थी और उनके सुधार के लिए सरकार को प्रार्थना पत्र भेजती थी। अब आप देखिए, भले ही वो हाथ जोड़कर अपना काम करवाने की बात हो रही है, लेकिन लोगों को कम से कम मालूम तो चल रहा है कि कौन सी समस्याओं को लेकर वो हाथ जोड़ रही है। इसके बाद बंगाल में 1838 में एक जमींदारी एसोसिएशन की स्थापना हुई और जिसे लोग प्राय भूमिपतियों की संस्था कहते थे, और इसकी स्थापना भूमिपतियों के हितों की रक्षा के लिए की गई थी। और इस सभा का उद्देश्य सीमित थे, परंतु यह पहली सभा थी जिसने संगठित राजनीतिक चेष्टा की का श्री गणेश किया और अपनी शिकायतों के निवारण के लिए संवैधानिक उपचारों का प्रयोग किया। और 1843 में एक अन्य राजनीतिक संस्था बंगाल बेटिस, क्या बंगाल बेटिस ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई और जिसका उद्देश्य आप देखेंगे अंग्रेजों के अधीन भारत के लोगों की वास्तविक अवस्था के विषय में जानकारी प्राप्त करना और उनका विस्तार करना था। और कालांतर में लैंड होल्डर होल्डर्स सोसाइटी और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी ने मिलकर ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन का निर्माण किया और इसकी स्थापना के बाद इसके उद्देश्य व्यापक हो गए और बढ़ गए। और इसी प्रकार बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसियों में भी राजनीतिक संस्थाएं स्थापित हुई और जिनके उद्देश्य राजनीतिक किंतु सीमित थे। अठारह सौ बावन में बंबई एसोसिएशन की स्थापना हुई, जिसका उद्देश्य सुधारों और बुराइयों को दूर करने के लिए समय समय पर ज्ञापन देना था। अठारह सौ सड़सठ में स्थापित पूना सार्वजनिक सभा में सुधारों और राजनीतिक गतिविधियों में प्रभु प्रमुखता से भाग लिया। मद्रास नेटिव एसोसिएशन ने अंग्रेजी संसद को 1843 के चार्टर से पूर्व एक ज्ञापन भेजा था, जो बंबई और कलकत्ता एसोसिएशन के नमूने पर था। और वास्तव में इन सभी संस्थाओं के उद्देश्य सीमित थे, लेकिन इन सभी ने क्षेत्रीय स्तर पर ही सही अपने कार्य और स्वरूप से भारतीयों में राष्ट्रवादी भावनाओं का संचार किया। राष्ट्रीय मुद्दों पर ब्रिटिश शासन का विरोध अगर आप देखें तो, तो इसमें आप देखेंगे कि क्या देखेंगे कि इन संस्थाओं ने राष्ट्रीय हितों के मुद्दों की पहचान की कि आखिर आखिर राष्ट्रीय हित के मुद्दे कौन कौन से हैं और इनके बारे में आप देखिए कि लोगों को बताया और उसके संबंध में जनमत तैयार हुआ और मुद्दों के संदर्भ में मुद्दों के संबंध में ब्रिटिश नीति की आलोचना की और दादा भाई नौरोजी, महादेव गोविंद रानाडे, सुरेंद्रनाथ बनर्जी आदि ने भारत की दुर्दशा के लिए ब्रिटिश आर्थिक नीति को उत्तरदायी ठहराया। यानी कि लोगों को बताया, लोगों के सामने रखा कि जो हमारे यहाँ देश में जो शोषण हो रहा है, जो समस्याएं खड़ी हुई है, इसका उत्तरदायी कोई अगर है तो वो ब्रिटिश सरकार की आर्थिक नीति है, उन्हीं को उत्तरदायी बताया। और नौरोजी ने विभिन्न आंकड़ों की सहायता से ये स्थापित किया कि ब्रिटेन भारत का लगातार आर्थिक शोषण कर रहा है, तो लोगों को और भरोसा हुआ। उन्होंने धन निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और नारायणी का विचार था कि स्कूल और कॉलेज की अपेक्षा कारखानों की स्थापना से राष्ट्रीय गतिविधियों को बल मिलेगा। इस धन निकास के सिद्धांत को भी याद रखिएगा, किसका? दादा भाई नौरोजी का। यानी कि यहाँ से धन निकाल रहे हैं, अपने देश ले जा रहे हैं, यहाँ फायदा कमा रहे हैं और अपने जा, जा रहे हैं अपने देश ले जाकर। यहाँ के लोगों की समस्याओं पर ध्यान ही नहीं दिया जा रहा है। और बनर्जी का मामला था कि मानना था कि यदि भारत के सभी वर्गों के आर्थिक हितों को एक सूत्र में पियो दिया जाए तो अटूट राष्ट्रीय एकता का निर्माण किया जा सकता है। और इन संगठनों ने कई मुद्दों पर आंदोलन चलाया। जैसे आप देखिए सिविल सेवा में, सिविल सेवा भारत और ब्रिटेन में एक साथ कराए कराने और न्यूनतम आयु सीमा बढ़ाने के लिए आंदोलन किया। लॉर्ड लिटन की अफगान नीति के विरोध वहां भारतीय राजस्व से सैन्य अभियान भेजा गया था। यानी कि आप देखिए हमारा पैसा वहां जो सैन्य अभियान हो रहा है उस पर भी खर्च किया जा रहा है। बेटे सूती कपड़े पर से आया शुल्क हटाने के विरोध में, क्योंकि इससे नवस्थापित भारतीय सूती कपड़ा उद्योग नुकसान हो रहा था। आर्म्स एक्ट 1878 के विरोध में इस अधिनियम के तहत भारतीयों को हथियार रखने के लिए लाइसेंस शुल्क देना था, जबकि यूरोपियों के लिए ऐसी बाध्यता नहीं थी। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 के विरोध में इसके द्वारा भारतीय भाषाओं में विकसित होने वाले समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इल्बर्ट बिल अठारह सौ तिरासी के समर्थन में इस बिल के पास हो जाने पर भारतीय जजों को यूरोपीय के मामले सुनवाई करने का अधिकार मिला था और भारत में प्रतिनिधि विधानसभाओं की मांग की गई थी। और इस प्रकार से आप देखेंगे कि राजनीतिक संस्थाओं ने विभिन्न मुद्दों पर आंदोलन चलाया, जिससे जनमत निर्माण, राष्ट्रवादी भावनाओं के प्रसार और राजनीतिक शिक्षा के विस्तार आदि में सहायता मिली और संस्थाओं द्वारा निकाले गए समाचार पत्रों द्वारा इस प्रक्रिया को विशेष सहायता मिली और खासतौर से राजनीतिक शिक्षा के प्रसार में समाचार पत्रों ने अहम योगदान भी किया। और आप देखेंगे राष्ट्रीय संस्था की पृष्ठभूमि का निर्माण, तो आप देखेंगे क्या देखेंगे, यही देखेंगे कि क्षेत्रीय संगठनों के द्वारा किए गए राजनीतिक प्रयासों को थोड़ी बहुत मात्रा में सफलता भी मिली और रिपन ने अफगान युद्ध को समाप्त कर दिया, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त कर दिया और स्थानीय स्वशासी संस्थाओं को बढ़ावा दिया गया। और किंतु ये सफलताएं अत्यंत सीमित थी, कम थी लेकिन थी। और क्षेत्रीय स्तर पर प्रभावशाली होते हुए भी राजनीतिक संगठन कोई महत्वपूर्ण बदलाव लाने में असफल रहे और इस विरोधाभास ने इस बात को बल दिया कि राष्ट्रीय स्तर की किसी राजनीतिक संस्था की स्थापना अपरिहार्य हो गई। यानी कि इन सभी संगठनों में जो लोग जुड़े हुए थे उनकी बात एक समझ आ चुकी है कि वो राष्ट्रीय स्तर पर एक बड़ा संगठन होना चाहिए। और यही आप देखिए कि नींव रखी जा रही कांग्रेस के लिए। इंडियन एसोसिएशन द्वारा इस दिशा में पहली बार प्रयास किया। अठारह सौ तिरासी में उसके द्वारा अखिल भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया और जिसमें देश भर के दस हजार लोगों ने भाग लिया। और अठारह सौ पचासी में राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के साथ इस संगठनों की भूमिका को चरम उपलब्धि प्राप्त हुई, क्योंकि अठारह सौ पचासी में आपकी कांग्रेस आ जाती है। कांग्रेस से जुड़े कुछ तथ्य हैं, इन्हें याद रखिए, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। कांग्रेस लोगों का समूह शब्द की उत्पत्ति अमेरिका के इतिहास से हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय संघ कांग्रेस की पूर्वगामी संस्था की स्थापना का विचार सर्वप्रथम डफरिन के दिमाग में आया था। भारतीय राष्ट्रीय संघ को संस्था का रूप एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने दिया था, ए ओ ह्यूम ने, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर रखा गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 अक्टूबर अठारह सौ पचासी को बंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुई थी और कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमचंद व्योमचंद बनर्जी थे। तो ये भी याद रखिए, कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद बनर्जी। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने हिस्सा नहीं लिया था। कांग्रेस का जनन एलन ऑक्टो ऑक्टोवियन ऑक्टोवियन या ह्यूमन ह्यूम को माना जाता है। कांग्रेस के विषय में कुछ टिप्पणियां की गई थी, इनसे भी कई बार कथन आपको बताया कि पूछ लेता है। कांग्रेस के बारे में डफरिन ने क्या कहा था? वह जनता की उस अल्पसंख्यक वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है जिसकी संख्या कम है, यानी कि सूक्ष्म है। वायसराय कर्जन ने क्या कहा था? कांग्रेस के बारे में कहा था कि कांग्रेस अपनी मौत की घड़ियां गिन रही है और भारत में रहते हुए मेरी एक सबसे बड़ी इच्छा है कि मैं उसे शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं।
कांग्रेस ने भारत के कर्जन ने भारत कांग्रेस के बारे में क्या कहा? यदि वर्ष में हम एक बार मेढक की तरह टरटराएं तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि कांग्रेस का जो आप देखिए कि सम्मेलन होता था वो लास्ट साल के लास्ट में एक बार ही होता था। लाला लाजपत राय ने कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों की वार्षिक राष्ट्रीय मेले की मेले की संज्ञा दी थी, ये जरूर याद रखिएगा। असिन अश्विनी कुमार दत्त ने कांग्रेस के सम्मेलनों को तीन दिनों की तमाशा कहा था। बिपिन चंद्र पाल ने इसे याचना संस्था कहा था, याचना संस्था। अभी आपने देखा होगा mppsc में एक कथन पूछा गया था ये, तो कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों की वार्षिक राष्ट्रीय मेले की संज्ञा दी थी किसने? लाला लाजपत राय ने। ये कथन कई बार पूछ लेता है, आप देखो तो सही, याद रखना चाहिए मुझे लगता है। राष्ट्रीय कांग्रेस की अब स्थापना की बात कर लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एक British civil servant A O Hume के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की गई। और कांग्रेस की स्थापना के संबंध में दो प्रकार के दृष्टिकोण मिलते हैं। पहले दृष्टिकोण के अनुसार कांग्रेस की स्थापना सुरक्षा बल के रूप में की गई थी, जबकि दूसरे दृष्टिकोण के अनुसार इसकी स्थापना राष्ट्रवादी भावनाओं को राष्ट्रीय स्तर पर अभिव्यक्ति के लिए की गई थी। और ह्यूम की भूमिका पर एक प्रकार से तड़ित चालक जैसी थी। यानी कि कहने का मतलब है कि जो अंग्रेज था ए ओ ह्यूम, एक ब्रिटिश सिविल सर्वेंट था, तो इसने जब स्थापना, अगर इसके नेतृत्व में स्थापना होती है तो उस पर सवाल उठना स्वाभाविक सी बात रहती है। और कुछ लोग सेफ्टी वाल्व की बात करते हैं, ये क्या था अवधारणा? ये इस अवधारणा की स्थापना के पीछे ही ह्यूम के जीवनी लेखक विडरबन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी और लाला लाजपत राय और रजनी पाम दत्त, एम एस गो, गोलवलकर जैसे लोगों का योगदान है। अवधारणा यह है कि लॉर्ड लिटन के काल का भारत काल का भारत क्रांतिकारी विस्फोट की स्थिति के करीब पहुंच चुका था और लिटन की प्रतिक्रियावादी नीतियों और पुलिस का दमनात्मक स्वरूप का स्वरूप इस विस्फोट की स्थिति स्थिति के लिए उत्तरदायी था। और असंतोष इस समय ऐसी स्थिति में पहुंच चुका था कि इस बात की प्रबल संभावना थी कि अमेरिका और इटली की भांति स्वतंत्रता के लिए यही भी यहाँ भी सशक्त संघर्ष शुरू हो सकता है। और अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष की यादें अभी भी ताज़ा थीं और ऐसे में भारतीय असंतोष को एक दूसरे दूसरे रूप में अभिव्यक्त देने के लिए एक राजनीतिक संकल्पना की कल्पना की गई और ऐसा महसूस किया गया कि भारत का शिक्षित राजनीतिक वर्ग ऐसे संग, किसी संगठन से आसानी से जकड़ जाएगा और किसी प्रकार की जन क्रांति के लिए इस वर्ग के असंतोष की बाष्प को निकालने के लिए यह संगठन सुरक्षा वाल्व का काम करेगा और ब्रिटिश शासन को संकट से बचाया जा सकेगा। और अतः लॉर्ड डफरिन की सलाह और उनके निर्देश पर एक अंग्रेज ह्यूम के नेतृत्व में कांग्रेस की स्थापना की है। भले ही इन्होंने अपने उद्देश्य के लिए इसकी स्थापना की हो या करवाई गई हो। लेकिन आप देखिए, कहते हैं ना कि वो उल्टा ही पड़ा दावे ने। और सेफ्टी बल्ब का कहने का मतलब होता है कि आप लोग कुकर देखे होंगे ना, कुकर, तो उसमें भी तो एक बल्ब लगा रहता है। आप देखते हैं कि वो ऊपर उठ जाता है तो वो बाष्प निकल जाता है, अगर वो ना खोले तो आप देखते हैं विस्फोट हो जाएगा। तो यही हुआ कांग्रेस के बारे में भी कहा जा रहा था कि जो वहाँ गुस्सा फैल रहा था, बाकी देशों की तरह यहाँ भी आप देखिए स्वतंत्रता की बात होने लगी थी, उसे उसे रोका जा सके, इसलिए आप देखिए इस संगठन की स्थापना की। और जो पढ़े लिखे भारतीय थे वही इससे जकड़े रहे और बाकी लोगों पर ध्यान ना दें, लेकिन अलग ही रहा इसका, आप देख भी रहे हैं। इस अवधारणा के समर्थक अपने समर्थन में निम्न तर्क देते हैं। इन तर, इन, सम, इन तर्कों को भी याद रखिएगा। कांग्रेस की स्थापना एक अंग्रेज के नेतृत्व में की गई जिस पर ब्रिटिश सरकार यकीन कर सकती थी, और कांग्रेस शुरू से ही ब्रिटिश सरकार के प्रति निष्ठावान रही है और धीरे धीरे यह राष्ट्रवादी भावनाओं की अभिव्यक्ति का माध्यम अवसर बनी है। किंतु जब भी यह समय समय पर ब्रिटिश शासन को जन असंतोष से बचाती रही है, जैसे असहयोग आंदोलन को इसके चरम स्थिति में रोक देना, वापस ले लेना, सविनय अयोग्य आंदोलन में की मांगों को ब्रिटिश सरकार द्वारा स्वीकार न किए जाने पर भी गांधी इरविन समझौता करना आदि आदि। लेकिन आप लोगों को ये एक सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, उसी तरह से इन्हें भी याद रखना है, इसके विरोध में जो कहा जाते हैं उन्हें भी याद रखना है। कांग्रेस ने अपने पूरे जीवन में दोहरे चरित्र को दर्शाया है। एक तरफ तो यह साम्राज्यवाद के खिलाफ जन आंदोलन की वाहक बनी और किंतु दूसरी तरफ जनता ने जब भी क्रांति के रास्ते पर बढ़ना चाहा तो उसका प्रतिरोध भी किया और यह अधिक तेजी से संघर्ष के रास्ते पर संघर्ष के रास्ते पर इसलिए नहीं बढ़ती थी कि इससे ज़्यादा साम्राज्यवाद खत्म होगा और वही बुर्जुआ वर्ग को मिलने वाली सुविधाएं भी खत्म हो जाएंगी बड़े लोगों को। इस प्रकार कांग्रेस वास्तविक क्रांति हिंसक विरोध के रूप में ब्रिटिश शासन के एक हथियार के रूप में काम कर रही थी और इसकी चरम परिणति माउंटबेटन समझौते उन्नीस सौ सैंतालीस में देखी देखने को मिलती है। उसने देश के विभाजन को स्वीकार कर लिया, भारत पाकिस्तान की बात हो रही है। सेफ्टी वाल्व की अवधारणा को लोकप्रिय बनाने में ह्यूम के जीवनी लेखक बिडरमन और डब्ल्यू सी बनर्जी का विशेष योगदान है। बिडरमन ने लिखा है कि ह्यूम को विश्वस विश्वसनीय स्रोतों से यह ज्ञात हुआ था कि निचले तबके के लोगों में व्यापक असंतोष है, गुस्सा है, वे भूख से मर रहे हैं और इसलिए वे ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए क्रांति के इच्छुक हैं। और इसी प्रकार अठारह सौ अंठानवे में बनर्जी ने कहा कांग्रेस का गठन कहा कि कांग्रेस का गठन आज तक उसकी कार्यशैली वास्तव में डफरेन की ही then है और डफरेन ने ही ह्यूम को कांग्रेस की स्थापना के लिए प्रेरित किया था। तो ये आप देखिए आरोप लगते हैं, क्या लगते हैं? आरोप ही लगते हैं, आरोप ही कहिए आप लोग। और राष्ट्रीय संस्था की आवश्यकता संबंधी अवधारणा, कांग्रेस की स्थापना से संबंधित दूसरी अवधारणा यह है कि कांग्रेस की स्थापना राष्ट्रवादी भावनाओं की राष्ट्रीय स्तर पर अभिव्यक्ति के लिए की गई थी और कांग्रेस के पूर्ववर्ती संगठनों ने क्षेत्रीय स्तर पर राष्ट्रीयता के विकास में अहम भूमिका निभाई थी। अब एक राष्ट्रीय संस्था की आवश्यकता महसूस की जाने लगी थी और इसीलिए इसकी स्थापना की गई।
और 1870 के बाद से देश में शिक्षा के प्रसार के साथ ही राजनीतिक जागरूकता में भी वृद्धि हुई। बंगाल, बंबई, मद्रास के अलावा ब्रिटेन में भी राजनीतिक संगठनों का निर्माण किया गया। Indian League, Indian Association, Bombay Presidency Association, Poona Sarvajanik Sabha, Madras Mahajan Sabha के अलावा लंदन में स्थित आप देखेंगे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के द्वारा राष्ट्रीय हित से जुड़े मुद्दों पर ब्रिटिश शासन का बार बार विरोध किया गया। दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, शिशिर कुमार घोष, आनंद मोहन बोस, एम जी रानाडे, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, एम बी राघवाचारी, सुब्रमण्यम अय्यर और पी पी आनंद चार्लू जैसे राष्ट्रवादी बुद्धिजीवियों ने अपने अपने क्षेत्रों में राजनीतिक जन आंदोलन, जन जागरण के लिए प्रयास किया। और आप देखेंगे 1870 से 1885 के बीच क्षेत्रीय संगठनों ने भारत की आर्थिक शोषण, सिविल सेवा में आयु घटाने, ब्रिटिश सूती वस्त्र पर आयात हटकर हटाने, सेना खर्च में वृद्धि करने, arms act, vernacular press act आदि मुद्दों पर ब्रिटिश शासन का जमकर विरोध किया। और क्षेत्रीय संगठनों को की सीमित सफलता ने उनके नेताओं को यह सोचने के लिए बाध्य किया कि बिना किसी अखिल भारतीय संगठन की स्थापना की किए ब्रिटिश शासन का प्रभावी विरोध संभव नहीं है। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने सबसे पहले प्रयास आरंभ किया। उन्होंने अठारह सौ तिरासी में कलकत्ता में एक अखिल भारतीय सम्मेलन आयोजित किया। और आप देखेंगे कि यह सम्मेलन सफल नहीं हुआ, तब भी देश के विभिन्न भागों से आए दस हजार से ज़्यादा लोगों ने इसमें भाग लिया। और इसी प्रकार दूसरा सम्मेलन उन्होंने दिसंबर 1885 में भी आयोजित करने की घोषणा की थी। और 1885 की कांग्रेस की स्थापना वस्तुतः ऐसे ही प्रयासों का परिणाम रहा। छोटे छोटे ही प्रयासों से तो आप देखते हैं कि पूरा सफलता होती है। ह्यूम के नेतृत्व में संस्था की स्थापना के पीछे राष्ट्रवादी भारतीयों की एक निश्चित योजना थी और विचार यह था कि संस्था का संस्था का संस्थापक एक अवकाश प्राप्त अंग्रेज अधिकारी के होने से संस्था को ब्रिटिश शासन के कोप से बचाया जा सकेगा और ह्यूम की उपस्थिति कांग्रेस के लिए एक दंडित तड़ित चालक का काम करेगी। और लाला लाजपत राय कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है। किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने। ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इस तरह के जो भी संगठन बनते थे उन पर बहुत जल्दी प्रतिबंध भी लगा दिया जाता था। उदारवादी सी एफ एंड्रूज और गिरजा मुखर्जी ने भारत में कांग्रेस के उदय और विकास में सुरक्षा बल की बात पूरी तरह स्वीकार की। और विडरमन की पुस्तक में प्रकाशित सात खंडों की रिपोर्ट को गुरुमुख निहाल सिंह ने सरकारी रिपोर्ट बताया, जबकि सी एफ एंड्रूज और गिरिजा मुखर्जी ने इसे सी I D द्वारा तैयार की गई गोपनीय रिपोर्ट कहा। अठारह सौ इक्यासी में ह्यूम और मदाम ब्लावात्स्की के प्रभाव में आए थे और ब्लावात्स्की ने एक महात्मा कूत होमी लाल सिंह से ह्यूम का संपर्क करवाया था। कांग्रेस की स्थापना बहत्तर समर्पित राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने की थी और लॉर्ड डफरिन ने कहा था कि हम कांग्रेस को साबुत नहीं रहने देंगे, साबुत नहीं रहने देंगे। कांग्रेस के स्वरूप की बात कर लीजिए।
कि इसका स्वरूप कैसा रहा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वरूप के संदर्भ में भिन्न भिन्न मत प्रस्तुत किए गए। कुछ लोग इसे अलग बताते हैं, कुछ लोग अलग देते हैं मत इसमें। एक और इसे राष्ट्रीय संगठन माना जाता है तो दूसरी ओर से उस पर सांप्रदायिक होने का भी आरोप लगता है। और भारतीय प्रबुद्ध जनों ने इसे जनता का संगठन कहा, परंतु कुछ अंग्रेज प्रशासकों जैसे लिट्टन ने इसे भारत के अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों के संगठन के रूप में बताया। एक अन्य ब्रिटिश प्रशासक लॉर्ड डफरिन ने, जिसने कांग्रेस की स्थापना का स्वागत किया था और अठारह सौ सतासी में कहा था कि यह जनता के सूक्ष्म अलमत का प्रतिनिधित्व करती है। और वैलेंटाइन सिरोल ने कांग्रेस को हिंदू नेताओं की प्रवक्ता कहा था। किनकी? हिंदू नेताओं की। और दूसरी ओर गांधी जी ने कांग्रेस के स्वरूप पर चर्चा करते हुए कहा था कि इस संस्था का विचार एक अंग्रेज सरकारी अधिकारी एवं ह्यूम ने के दिमाग में आए, जिन्हें हम कांग्रेस का जन्मदाता समझते हैं। और इसका पालन पोषण दो महान पारसियों फिरोज शाह मेहता और दादा भाई नौरोजी द्वारा हुआ है। और अपने जन्म से ही कांग्रेस मुसलमानों और ईसाई व एंग्लो इंडियनों और अन्य सभी संप्रदायों, मतों व धर्मों का प्रतिनिधित्व करती रही है। और यह यह सही है कि प्रारंभ में कांग्रेस भारत के अंग्रेजी पढ़े लिखे कुछ लोगों की संस्था थी और पहले 20 वर्षों में केवल शिक्षित वर्ग ही इससे जुड़ा हुआ था, संबंधित था। परंतु धीरे धीरे इसके स्वरूप का विस्तार होता गया, जिसमें पूंजीपति, पत्रकार, डॉक्टर, वकील आदि के अतिरिक्त किसान और मजदूर भी शामिल हो गए। और गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस जनसाधारण की संस्था बन गई। जब कांग्रेस से गांधी जुड़े तो उस समय आप देखिए कांग्रेस जनसाधारण यानी कि जनता से भी जुड़ गई हुई। तो ये भी रहा, क्या रहा, ऐसा भी रहा, तो ये भी कहानी रही। कांग्रेस के स्वरूप की एक उल्लेखनीय विशेषता यह भी रही कि यह कभी भी क्रांतिकारी संस्था नहीं रही। अपने जन्म के समय से ही इसका संवैधानिक साधनों में पूर्ण विश्वास था। अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अंग्रेजों ने कांग्रेस ने सहयोग, प्रार्थना, शिष्टमंडल, आवेदन, अहिंसा आदि को साधन माना है। और बाद के कुछ कांग्रेसी नेता उग्रवादी और क्रांतिकारी नीतियों का, का समर्थन करने लगे और कांग्रेस में उदारवादियों की पकड़ सदैव कायम रही। उदारवादी कहने का मतलब है कि हाथ जोड़कर, प्रार्थना पत्र लिखकर, आवेदन करके, आप देखिए कि अहिंसा का तरीका अपना के, सहयोग करके अपना काम करवाना, अपनी मांगे मनवाना। और उग्रवादियों का मतलब सीधा सा गोली बंदूक, हिंसा फैलाना। कांग्रेस के अगर उद्देश्यों की हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि कांग्रेस अपने जन्म से लेकर स्वतंत्रता प्राप्ति तक के इतिहास में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्वरूप सामान्यतः एक जैसा रहा है और परंतु इसके उद्देश्य में समय की मांग और परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन होता रहा है। जैसे प्रारंभ में कांग्रेस द्वारा साधारण सुधारों की मांग की गई थी, जो समय बीतने पर पूर्ण स्वतंत्रता की मांग में परिवर्तित हो गई। जब आप देखिए शुरुआत में जब इसकी स्थापना हुई तो शुरुआत में इसका उद्देश्य रखा गया था कि कांग्रेस द्वारा साधारण सुधार की मांग की गई थी, सभी को बराबरी मिले, इस तरह के कुछ नॉर्मल पॉइंट थे। लेकिन लास्ट में आते आते उसने कहा कि हमें पूरी स्वतंत्रता चाहिए, आप अब देश छोड़ के भाग जाइए।
अठारह सौ पचासी में बंबई में हुए कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी ने अपने अध्यक्षीय भाषण में कांग्रेस के निम्न चार उद्देश्य बताए थे। इन उद्देश्यों को जरूर याद रखिएगा। और पहला कहाँ हुआ था? बंबई में। इसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। पहले देश के विभिन्न भागों में देश के हित व उन्नति में कार्यकर्ताओं में पार, पारस्परिक संपर्क, भाईचारा का विकास करना, सभी देशभक्तों के बीच प्रत्यक्ष मित्रतापूर्ण मेल मिलाप के द्वारा जातीय, धार्मिक व प्रांतीय विद्वेषों को मिटाना और राष्ट्रीय एकता की भावनाओं को प्रबल बनाना, वर्तमान की महत्वपूर्ण सामाजिक समस्याओं पर शिक्षित वर्ग के विचारों का प्रमाणित रिकॉर्ड रखना और उस कार्यक्रम और कार्य प्रणाली को निर्धारित करना जिसके अनुसार आगामी वर्ष में सार्वजनिक हितों के लिए देश के राजनीतिक परिश्रम करें। और कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन में कुछ मांगें रखी गई थी। केंद्र और प्रांत में विधान परिषदों का विस्तार किया जाए, उच्च सरकारी नौकरियों में भारतीयों को भी पूरा अवसर प्रदान किया जाए, सैनिक खर्च में कटौती की जाए, भारतीय प्रशासन की जांच हेतु एक रॉयल कमीशन की नियुक्ति की जाए। तो कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में ये मांगें भी रखी गई थी, इन्हें भी याद रख लीजिएगा आप लोग। और अधिवेशन देख लीजिए आप लोग, कांग्रेस के जो अधिवेशन हुए हैं इनसे आप देखते हैं वनडे एग्जाम में ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसे नहीं है अगर आप देखिए कि केवल इसी में पूछे जाते हैं, तो इन्हें भी याद रखना चाहिए। मुझे लगता है कि छोटे-छोटे बात होती है लेकिन याद जरूर है, क्या है, जरूर रखना चाहिए। प्रथम अधिवेशन को जिस साल हुआ उसे भी याद रखिएगा। और फिर आप लोगों को ये याद रखना है कि इसका स्थान कहाँ हुआ, अध्यक्ष कौन रहे हैं, उसके समय में हुआ क्या है, ये भी तो ज़रूरी रहता है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना पड़ेगा। तो चलिए इस पर भी बात कर लेते हैं। प्रथम जैसे कि आपको बताया कि अठारह सौ पचासी में हुआ ये, कहाँ, बम्बई में, व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष थे पहले। दूसरा अठारह सौ छियासी में एक कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस का राष्ट्रीय पार्टी राष्ट्रीय कांग्रेस में विलय कर दिया गया था। तीसरा आपका देखेंगे अठारह सौ सतासी में मद्रास में सैयद बदरुद्दीन तैयबजी प्रथम मुस्लिम शासक थे। यानी कि कहने का मतलब आपसे पूछ लेगा, ये कई बार पूछ लेता है देखिए कि कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे। तो प्रथम अध्यक्ष आप देख रहे हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी। और आप देखिए तीसरा जो अधिवेशन हुआ था इसमें अठारह सौ सतासी में मद्रास में सैयद बदरुद्दीन तैयबजी प्रथम मुस्लिम इसके अध्यक्ष थे। इसी अधिवेशन ने से शासकों और अधिकारियों की कटु आलोचना कांग्रेस के मंच से प्रारंभ हो गई थी। चौथा हुआ था अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में जॉर्ज यूल ने किया था, ये प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे।
और पहला अवसर था जब लाला लाजपत राय कांग्रेस अधिवेशन में शामिल हुए और हिंदी में भाषण दिया। पांचवा अठारह सौ नवासी में बंबई में विलियम वेडरबर्न ने इसकी अध्यक्षता की। इस अधिवेशन में ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य चार्ल्स ब्रेडेला उपस्थित थे। छठा हुआ था अठारह सौ नब्बे में कलकत्ता में फिरोज शाह मेहता ने इसकी अध्यक्षता की थी। इस अधिवेशन को कलकत्ता विश्वविद्यालय की पहली महिला स्नातक कादम कादम्बनी गांगुली ने से भी ने भी संबोधित किया था। ये आप देखें हर साल हो रहे हैं और एक कुछ आप देखिए विशेष अधिवेशन भी होते रहे हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन को और देखेंगे तो आप देखेंगे सातवां आपका दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे में ए पी आनंद चालू इसके अध्यक्ष थे नागपुर में। आठवां आप देखेंगे दिसंबर दिसंबर में लास्ट में होते थे अठारह सौ बानवे में डब्ल्यू सी बनर्जी इलाहाबाद में। नौवां अठारह सौ तिरानवे में दादा भाई नौरोजी लाहौर में। दसवां दिसंबर अठारह सौ चौरानवे में अल्फ्रेड वेब ये अध्यक्ष हैं, याद रखिए स्थान है जहां हुआ मद्रास में। ग्यारहवां आप देखेंगे अठारह सौ पंचानवे में सुरेंद्र सुरेंद्रनाथ बनर्जी पूना में। और बारहवां आप देखेंगे अठारह सौ छियानवे में M A M A Sayani Calcutta में। तेरहवां आप देखेंगे दिसंबर अठारह सौ संतानवे में एम सी शंकरन अमरावती में। चौदहवां दिसंबर अठारह सौ अंठानवे में अठारह सौ अंठानवे में ए एम बॉस मद्रास में। पंद्रहवा दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे में रमेश चंद्र दत्त लखनऊ में अठारह सौ निन्यानवे में। सोलहवा आप देखेंगे, सोलहवा कब हुआ? उन्नीस सन उन्नीस सौ में एन जी चंदावरकर इसके अध्यक्ष थे लाहौर में। सत्रहवा दिसंबर उन्नीस सौ एक में दिनशा ई वाचा इसके अध्यक्ष कलकत्ता में। अठारहवा दिसंबर उन्नीस सौ दो में सुरेंद्रनाथ बनर्जी अहमदाबाद में। उन्नीसवा आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तीन में लाला लाल मोहन घोष मद्रास में। बीसवा आप देखेंगे उन्नीस सौ चार में सर हेनरी कॉटन बम्बई में। इक्कीसवा आप देखेंगे दिसंबर उन्नीस सौ पाँच में गोपाल कृष्ण गोखले वाराणसी में। बाईसवा आप देखेंगे उन्नीस सौ छः में दादा भाई नौरोजी कलकत्ता में। तेईसवा दिसंबर उन्नीस सौ सात में ला रास बिहारी घोष सूरत में ये रोक दिया गया था, स्थगित कर दिया गया था। तो इस तरह के विशेष पर जरूर याद रखा करिएगा। फिर आप देखेंगे चौबीसवा दिसंबर उन्नीस सौ नौ में ये मदन मोहन मालवीय ने लाहौर में। पच्चीसवा आप देखेंगे उन्नीस सौ दस में सर विलियम वेडरबर्न ने अध्यक्षता की इलाहाबाद में। छब्बीसवा ये दिसंबर में आप देखेंगे उन्नीस सौ ग्यारह में विश्व नारायण दत्त ने इसकी अध्यक्षता की कलकत्ता में। सत्ताईसवा दिसंबर उन्नीस सौ बारह में आर एन मुधोकर ने बांकीपुर में इसकी हुआ। अट्ठाईसवा आप देखेंगे दिसंबर उन्नीस सौ तेरह नवाब सैयद मोहम्मद कराची में हुआ। उन्नीस उनतीसवा दिसंबर उन्नीस सौ चौदह में भूपेंद्र नाथ बसु मद्रास में इसका हुआ। बीसवा आप देखेंगे दिसंबर उन्नीस सौ पंद्रह में एस पी सिन्हा बम्बई में।
इकतीसवा ये 1916 में अंबिका चरण मजूमदार लखनऊ में। बत्तीसवा दिसंबर 1917 में श्रीमन श्रीमती एनी बेसेंट कलकत्ता में हुआ था ये, और पहली महिला अध्यक्ष थी ये श्रीमती एनी बेसेंट, ठीक है। तैंतीसवा दिसंबर 1918 में मदन मोहन मालवीय दिल्ली में। चौंतीसवा दिसंबर 1909 में 1919 में मोतीलाल नेहरू अमृतसर में। पैंतीसवा दिसंबर 1920 में हाकिम अजमल खां अहमदाबाद में। छत्तीसवा दिसंबर 1921 में सी आर दास अहमदाबाद में। सैंतीसवा दिसंबर 1922 में सी आर दास एक गया में। फिर आप देखेंगे सैंतीसवा हो गया। अड़तीसवा दिसंबर 1923 मौलाना मोहम्मद अली काकीनाडा में। उनतालीसवा कौन सा? उनतालीसवा ये आप देखें दिसंबर 1924 महात्मा गांधी ने बेलगाम में। देखिए ये भी याद रखिएगा, जो उनतालीसवा था ना दिसंबर 1924 का, इसमें गांधी जी ने अध्यक्षता की थी और बेलगाम में हुआ था, एक बार की केवल गांधी जी ने। चालीसवा दिसंबर 1925 सरोजनी नायडू कानपुर में। तो ये जरूर याद रखिए, चालीसवा जो अधिवेशन हुआ था दिसंबर 1925 में, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी सरोजनी नायडू, कानपुर में हुआ था। इकतालीसवा दिसंबर 1926 में एस श्रीनिवास अयंगर गुवाहाटी में। बयालीसवा दिसंबर 1927 में एम ए अंसारी मद्रास में। तैंतालीसवा तेरालीसवा तैंतालीसवा आप देखेंगे दिसंबर 1928 मोतीलाल नेहरू कलकत्ता में। चवालीसवा दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू लाहौर में। पैंतालीसवा मार्च उन्नीस सौ इकतीस में वल्लभ भाई पटेल कराची में। छियालीसवा अप्रैल उन्नीस सौ बत्तीस में अमृत रणछोड़दास सेठ जी ने दिल्ली में। सैंतालीसवा अप्रैल 1933 में श्रीमती निल्ली सेनगुप्ता कलकत्ता में। अड़तालीसवा अक्टूबर 1934 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बम्बई में। उनचासवा अप्रैल 1936 में जवाहरलाल नेहरू लखनऊ में। पचासवा दिसंबर 1936 में जवाहरलाल नेहरू फैजपुर में। और आप देखेंगे इक्यावनवा ये फरवरी 1938 की बात है, सुभाष चंद्र बोस ने हरिपुर में। बावनवा मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस त्रिपुरी में। तिरपनवा मार्च 1940 और 41 से 45 मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ये आप देखेंगे रामगढ़ में। और चौ चौवनवा ये आप देखेंगे नवंबर 1946 आचार्य वी कृपलानी मेरठ में। पचपनवा दिसंबर 1938 में अड़तालीस में डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया जयपुर में। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल आ रहा होगा, क्या इतने सारे जो अधिवेशन ही हुए इनके बारे में एक एक पॉइंट याद रखना पाना मुश्किल है? ये सभी के लिए मुश्किल है। और यहाँ स्मार्ट डिग्री होती है और वही काम आता है। ये आप लोगों को उन्हीं संगठनों के बारे में याद रखना है जो किसी कारण से काफ़ी चर्चा में रहते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? जैसे पहली महिला अध्यक्ष, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष गांधी जी के बारे में याद रख सकते हैं, या उस अधिवेशन में कुछ खास हुआ है तो उसे याद रख सकते हैं, ठीक है।
अधिवेशनों से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। इलाहाबाद अधिवेशन ये 1888 में कांग्रेस का संविधान तय किया गया था और यह निर्णय किया गया था कि अंगली अगर किसी प्रस्ताव पर मुस्लिम प्रतिनिधि के एक बड़े भाग को आपत्ति हो तो प्रस्ताव स्वीकार नहीं किया जाएगा। नागपुर अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे में कांग्रेस के नाम में राष्ट्रीय शब्द जोड़ा गया था। कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के मंच से बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम का गान पहली बार गाया था। ये कलकत्ता में हुआ था अठारह सौ छियानवे में, इसे याद रखिए। कलकत्ता अधिवेशन 1906 में दादा भाई नौरोजी ने अपने भाषण में पहली बार स्वराज शब्द का उल्लेख किया था, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। कलकत्ता अधिवेशन 1911 में पहली बार राष्ट्रगान जनगण मन गाया गया था। नागपुर अधिवेशन 1920 में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया था और दिसंबर 1920 में कलकत्ता में लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ, इसमें असहयोग का प्रस्ताव स्वीकार किया गया। बेलगांव अधिवेशन 1924 की अध्यक्षता गांधी जी ने की थी और इसी समय कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों अलग हुए। कानपुर अधिवेशन 1925 में हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में इस्तेमाल किया गया और हसरत मोहानी ने पहली बार पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव रखा, परंतु पारित नहीं हो सका था ये, ठीक है। और ये map है, आप देख सकते हैं, map को भी देख सकते हैं। ये उन्नीस सौ, माफ करिए, अठारह सौ पचासी होगा। देखिए कई बार गलती हो जाता है, मिस्टेक छप जाते। अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस में जो जहां हुए उनके बारे में है, ठीक है। पढ़ सकते हैं, एक सामान्य जानकारी अपने पास रख सकते हैं। लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, इसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चित किया गया था। आज भी तो आप देखते हैं छब्बीस जनवरी को क्या मनाते हैं, गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। 1930 में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ क्योंकि कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन में व्यस्त थी। कराची अधिवेशन 1931 में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों से संबंधित प्रस्ताव पारित किया गया था। कलकत्ता अधिवेशन 1933 में की अध्यक्षता श्रीमती नेली सेनगुप्ता प्रथम अंग्रेज महिला ने की थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ छत्तीस में कांग्रेस का लक्ष्य समाजवाद निर्धारित किया गया था। हरिपुरा अधिवेशन 1938 में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था और जवाहरलाल नेहरू को इसका अध्यक्ष बनाया गया। फिर आप देखें कि रामगढ़ अधिवेशन 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रस्ताव पारित किया गया था। भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आचार्य कृपलानी। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट 1917 की बात है। कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष श्रीमती सरोजिनी नायडू थी, ठीक है, 1925 में। सार्वजनिक सर्वाधिक बार कांग्रेस के अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी और आप देखेंगे पंडित नेहरू ने की है। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष थे। कौन? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, तो इन्हें भी याद रखिएगा। इस तरह से मुझे लगता है कि आप लोग एक से दो बार पढ़ेंगे और समझदारी से पढ़ेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। मुझे नहीं लगता है कि कहीं कोई प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगी, इतना यकीन मानिए आप। क्या मानिए, यकीन ही कर सकते हैं और क्या करेंगे। इस तरह से आप देखेंगे कि आपका जो चैप्टर है, कौन सा चैप्टर है, भारत में राष्ट्रवाद का उदय और कांग्रेस की स्थापना, ये खत्म हो जाता है। इसके बारे में हम लोगों ने विस्तार से पढ़ा हुआ है। आपके कुछ सवाल हों, सलाह हो तो आप लोग ज़रूर दे सकते हैं, बता सकते हैं, उन पर भी विचार किया जाएगा। और अगली क्लास में हम लोग नरमपंथ और गरमपंथ आंदोलन जो हुए हैं उन पर विस्तार से बात करेंगे और उनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और स्टेट PCS सिविल सर्विस में प्रीलिम्स में भी पूछे जाते हैं और मुख्य परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। और इसीलिए हर बार कह रहा हूँ कि आप लोग सबसे पहले पुराने क्वेश्चंस पेपर अपने पास रखिए, सिलेबस रखिए आप लोग, तभी आप लोग शुरुआत करिएगा। ठीक है, एंजॉय करिए, आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।